फाइनली फाइनली वो दिन आया जहां बैंगलोर बैशर्स की जीत होई जिहां उमंग और अभिशेक ने मिलकर जिता दी अपनी टीम बठोन की फायदा जद चिडिया चुक गई खेत क्योंकि अब कौलिफाय तो बैंगलोर बैशर्स नहीं कर सकती और इसी वज़ा से मांगी अभिशेक ने जीत के बाद भी अपने फैन से माफी बदा दें आप सभी को डली डानमिक्स के साथ आज ये मैच था जहां उन्होंने 10 ओवर में 124 रन बनाए थे वहीं 5 ओवर भी कंप्लीट नहीं किये कि 117 रन बना दिये सिर्फ 127 रन बना दिये वो भी सिर्फ एक आउट क यानि कि आज खेले अभिशेक मलहन 10 बॉलों में उन्होंने 40 रन बनाए हैं जो की लगातार चखों की बारिश करते हैं और आज उन्होंने इतना जबरदस खेला कि उन्होंने अपनी टीम को जिता ही दिया अभिशेक के साथ मिलकर लेकिन अगर इसी तहां की जो जजबा है जो पारी है ये पहले की चार मैचरस में भी खेलते तो आज का पांचवा मैच जीत कर ECL का अभी भी ये हिस्सा होते पर ये आज बेंगलोर बैशर्स का आखरी मैच था और ये कौलिफाइ नहीं हो पाए है ECL में अब इन्हें आप खेलते हुए नहीं देखेंगे